Haryana में शिक्षा की स्थिति और तमाम अन्य अहम मुद्दों पर बात करने के लिए Haryana की शिक्षा मंत्री Geeta Bhukal जी आज हमारे साथ हैं। Geeta जी, स्वागत है आपका Day and Night News Channel में। शिक्षा के क्षेत्र में Haryana को आप शिक्षा का हब बनाने की बात कही जाती है, प्रदेश में कहा जाता है कि शिक्षा के क्षेत्र में आप नंबर वन हैं, लेकिन कैसे?
देखिए, मैं कहना चाहूँगी कि हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, जिन्होंने कहा कि हम शिक्षा का हब बनाएंगे Haryana को, और उसी में चाहे आप बजट में झलक देख लें और जो भी खर्चा होता है मैं उसको एक्सपेंडिचर नहीं बल्कि इन्वेस्टमेंट मांगती हूँ। और आज शिक्षा के क्षेत्र में जहाँ शिक्षा का अधिकार लागू करने में Haryana बहुत ज़्यादा अग्रणी रहा है, हमने जो इसके जो भी प्रोविजंस हैं, चाहे स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के गठन की बात हो, चाहे अलग से टीचर भर्ती बोर्ड के गठन की बात हो, सेशन के मध्य में हम किसी टीचर को रिटायर नहीं करते ताकि बच्चों का जो है किसी प्रकार से पढ़ाई में उनका नुकसान ना हो। क्वालिटी Education देने की हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं। क्वालिटी Education के साथ साथ बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर में जो अगर आपने अभी असर की रिपोर्ट भी देखी होगी।
मैं असर की रिपोर्ट पर भी बात करना चाहूँगी। असर की रिपोर्ट ये भी बताती है कि शिक्षा का स्तर गिरा है Haryana में पहले के मुकाबले। दसवीं और बारहवीं के नतीजे आपके सामने हैं पिछले कुछ सालों में, और इस बार स्तर क्यों गिरा है? जब आप शिक्षा के क्षेत्र में इतना कुछ निवेश कर रही हैं, उसके बाद गुणवत्तापरक शिक्षा क्यों नहीं दी जा पा रही?
देखिए, क्वालिटी Education देना वो हमारी प्राथमिकता में शामिल है। जहां हमने टीचर्स को स्टेट पास के एलिजिबिलिटी टेस्ट रखा है, they are very highly qualified and highly paid. मैं समझती हूँ उनको थोड़ा सा सोच में और परिवर्तन करना पड़ेगा। और जो दसवीं या बारहवीं के नतीजे आए हैं, इस बार जो अभी सेमेस्टर का रिज़ल्ट आया, पहले से बेहतरीन वो रिज़ल्ट हमारा आया है। लेकिन ये जो रिज़ल्ट्स बोर्ड में जो आए हैं, आपने देश भर में अगर सभी राज्यों को भी नज़र उठाकर देखा हो तो सभी राज्यों में इस तरह की स्थिति पैदा हुई। ये जो शिक्षा का अधिकार आने के बाद पहली से लेकर आठवीं तक बच्चों को जो हम मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा है, इसमें आठवीं के बोर्ड को समाप्त किया गया और किसी बच्चे को आप पहली से लेकर आठवीं तक कभी फेल नहीं करेंगे। तो जो बच्चे लगातार आठवीं में पास होते आए हैं, क्योंकि 2010 में हमारा ये शिक्षा का अधिकार जो है लागू हो गया, तो हम आठवीं में किसी बच्चे को आ, नहीं हमने फेल किया, डिटेन नहीं किया। वो लोग नौवीं में आए और दसवीं में आए, तो जो बच्चों जिनकी स्क्रीनिंग हमारी आठवीं के स्तर पर या नौवीं के स्तर पर हो जाती थी, वो आकर दसवीं के स्तर पर हुई। पर ये मैं इनको एक्सक्यूज़ेस नहीं मानती। हम लोग कोशिश करेंगे कि हम अपने रिजल्ट्स में और ज़्यादा सुधार करें। और Central Advisory Board of Education जो हाईएस्ट बॉडी है नेशनल लेवल पर, वहाँ पर भी ये इशू उठा और एक कैबिनेट सब कमेटी का गठन हुआ और राष्ट्रीय स्तर पर उसका मुझे चेयरमैन बनाया गया। तो मैंने देश भर के बहुत सारे राज्यों में जाकर वहाँ के मिनिस्टर्स से भी, वहाँ के डिपार्टमेंट्स और वहाँ के स्कूल विजिट करने के बाद हमने हमारी रिपोर्ट जो है तैयार है, जिसमें हम ये कहना चाहते हैं कि कॉन्टीन्यूस और कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत मूल्यांकन तो बिल्कुल सही है।
और परीक्षा की जो आप बात कर रहे हो कि आठवीं तक परीक्षा नहीं है, उसके बाद नौवीं दसवीं में जब एकदम से परीक्षा देनी पड़ती है तो दबाव बढ़ता है और कई बार इसी वजह से रिजल्ट ख़राब होते हैं। आपने भी इसमें कहा था कि इसे बदलने की ज़रूरत है, तो आप क्या कर रहे हैं इस, अब इस पर कुछ काम होने वाला है या नहीं, या सिर्फ ये कागज़ों में सिर्फ एक सुझाव दे दिया गया?
नहीं, ये केवल सुझाव नहीं है, बहुत बड़ी हाईएस्ट Education बॉडी है जो कि कॉन्स्टिट्यूट हुई है और हमने हाँ, कुछ राज्यों के मंत्री भी आ, हमारे असम हैं, तमिलनाडु हैं, बिहार और छत्तीसगढ़ के मिनिस्टर्स भी इसमें मेंबर हैं और बहुत से एजुकेशनिस्ट इसमें मेंबर हैं। हमारी कमेटी ड्राफ्ट रिपोर्ट की तैयार हो गई है और हम लोग ये रिपोर्ट सबमिट भी करने वाले हैं कि ठीक है, मुफ्त में हमने शिक्षा कर दी, लेकिन बच्चों में सतत मूल्यांकन के लिए जब तक हमारा पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं खड़ा हो जाता, हम लोगों को एग्ज़ाम या स्क्रीनिंग टेस्ट अवश्य रखना चाहिए। और Haryana में तो हमने अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने जब मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा कार्यक्रम की हमने अभी गुड़गांव में सभी स्कूलों को जब सम्मानित किया था, तो वहाँ उन्होंने भी ये कहा कि हम लोग जो हैं क्लासेस में पाँचवीं में भी, आठवीं में भी और तीसरी में भी कुछ स्क्रीनिंग टेस्ट बच्चों के लिए अति आवश्यक है।
लंबे समय से ये कहा जा रहा है, आप भी मानती हैं कि स्कूलों में शिक्षा की, शिक्षकों की कमी है, ना तो अभी तक दूर हुई है और अब तो आपकी सरकार का कार्यकाल भी खत्म होने को है।
देखिए, कार्यकाल तो चलो अगली बार भी आ जाएगा, और लेकिन इसके लिए हमारी सरकार बहुत गंभीर है और इस समय करीबन नौ हज़ार से ज़्यादा जेबीटी टीचर के इंटरव्यू चल रहे हैं, रिजल्ट आने वाले हैं और चौदह पंद्रह हज़ार स्कूल लेक्चरर्स के जो हैं इंटरव्यू हो चुके हैं, कईयों के रिजल्ट।
लगता नहीं इसमें एक बहुत लंबा वक्त लग रहा है,
देखिए, कई बार आ, इस प्रक्रिया में क्या है, कई बार मामले कोर्ट में लंबित होते हैं जिसमें कि सरकार की जिम्मेवारी है कि कोर्ट में अगर मामला है पेंडिंग तो उसको हमें भी ध्यान रखना पड़ता है। और लेकिन आ, लेकिन आपने अभी आपने नहीं, बच्चों की पर पढ़ रहा है, लेकिन हम लोग बहुत गंभीर हैं, वैकेंसी इस प्रकार की ना रहे, लगातार हम लोग हज़ारों की संख्या में वैकेंसीज एडवर्टाइज कर रहे हैं।
पर लग नहीं रहा उसका नतीजा बच्चों की शिक्षा पर पड़ रहा है।
और दूसरा, हमने नए स्कूल्स खोले हैं, नए स्कूल अपग्रेड किए हैं, उसमें भी नई पोस्ट सैंक्शन हो रहे हैं, उनके अगेंस्ट भी हम वैकेंसीज जो हैं एडवर्टाइज कर रहे हैं। दूसरा, हमने निर्णय लिया है कि जो लॉन्ग वैकेंसीज हैं, चाहे कोई चाइल्ड केयर लीव है या मैटरनिटी लीव है या मेडिकल लीव किसी ने ली है, तो ऐसे में भी बच्चों की शिक्षा जो है बाधा होती है, तो उसके लिए भी हमने ये कहा है कि एक पैनल ऑफ टीचर्स हम लोग रख लेंगे ताकि जहाँ पर इस तरह की वैकेंसीज़ हैं वहाँ पर वो लोग जाकर पढ़ा दें।
आप दलित वर्ग का प्रतिनिधित्व करती हैं। Haryana में दलित उत्पीड़न के करीब 11,000 मामले लंबित पड़े हैं, ये नेशनल कमीशन की रिपोर्ट है। क्या लगता है, आपकी अपनी ही पार्टी की कुमारी सैलजा भी कह चुकी हैं कि Haryana में दलित होना जुर्म है, लगता है कि दलितों की हालत हाशिए पर है?
देखिए, मैं तो ये मानती हूँ कि आज हमारी सरकार ने जो दलितों के लिए, अनुसूचित जाति वर्ग के लिए बहुत बड़े-बड़े काम किए हैं, बहुत बड़े-बड़े फैसले लिए हैं। चाहे शिक्षा के अधिकार के तहत मुफ्त शिक्षा देने के साथ-साथ उन्नीस लाख बहत्तर हज़ार बच्चों को हम लोग स्टाइफंड स्कॉलरशिप दे रहे हैं, अंबेडकर मेधावी छात्र योजना के तहत हम दे रहे हैं और मुफ्त में सौ सौ गज के प्लॉट देने की बात थी, करीबन तीन लाख चौरासी हज़ार लोगों को हम प्लॉट दे चुके हैं, बाकियों को हम देंगे।
दो सौ लीटर की टंकी मुफ्त में देने की बात थी, वो दे रहे हैं। हायर Education के लिए बच्चों को प्रोत्साहित कर रहे हैं।
Geeta जी, नीतियाँ आपकी बहुत अच्छी हैं, लेकिन उनकी ज़मीनी हकीकत क्या है ये जानने की कोशिश की जाती है विभाग द्वारा,
नहीं, मैं आपको वही बताना चाह रही हूँ। जी जी। आ, देखिए नीतियों की जी जी जी। देखिए क्योंकि ये S C B C welfare का जो डिपार्टमेंट है वो भी मेरे पास है। नीतियाँ बहुत बनी हैं और उन पर कार्य भी हुआ है, लोगों को लाभ भी मिला है। जहाँ तक एट्रोसिटीज़ ऑन दलित का मामला है, जो रिपोर्ट की आप बात कर रहे हैं, इसको हमने बहुत गंभीरता से लिया और माननीय मुख्यमंत्री जी जो कि state vigilance and monitoring committee के अध्यक्ष हैं, एस सी एस के मामलों को लेकर जो बीइंग चीफ मिनिस्टर वो हमारे स्टेट के अध्यक्ष हैं, सभी एम पीज़ और एम एल एज़ उसमें मेंबर हैं और होम डिपार्टमेंट भी उसमें आता है। तो मुख्यमंत्री जी ने सख्त दिशा निर्देश दिए हैं कि zero tolerance power against the atrocities on the Dalits अगर होता है तो ज़ीरो टॉलरेंस पावर है।
पर फिर भी उत्पीड़न के तमाम मामले हो रहे हैं।
अलग से अलग से जी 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 अलग से पुलिस थानों की व्यवस्था की जा रही है, अलग से व्यवस्था की जा रही है। इसके साथ साथ में अनुसूचित जाति आयोग का गठन, जो एक हमारी बहुत पुरानी मांग थी, एक दलित होने के नाते भी मैं कहूँगी, उसको उसको नोटिफाई कर दिया गया है। अतिशीघ्र आजकल में ही चेयरमैन और मेंबर्स की नियुक्ति कर दी जाएगी। मैं समझती हूँ उसके बाद हम ये समझते हैं जब हमारे पास एक आयोग का पूर्णतः जो है गठन होने के बाद इस तरह के जब भी मामले आएंगे, ये हमारी जिम्मेवारी बनती है कि जहाँ पर भी इस तरह की एट्रोसिटीज़ हुई हैं, हमने स्वयं भी आवाज़ उठाई है, मदद में भी गए हैं, सरकार ने भी मदद की है, सामाजिक संगठन भी आया है, मीडिया ख़ासतौर से उनके पक्ष में निकल कर आया है। तो आज हम लोगों का पूरा प्रयास और कोशिश रहेगा कि दलितों पर किसी प्रकार का कोई अत्याचार ना हो। और ये दलितों पर अत्याचार का मैं एक कारण और समझती हूँ, दलितों का एम्पावरमेंट, जो कि उनकी शिक्षा की वजह से हुआ है कि शिक्षित बनकर उनको संघर्ष करना आ गया है, शायद वो संगठित हो गए हैं। तो बहुत से लोग हैं, मैं इसको कारण समझती हूँ कि एट्रोसिटीज़ को सहन नहीं करते और आवाज़ उठाते हैं, इसकी वजह से भी कई बार कारण हो जाते हैं।
तो अच्छी बात है कि आप बर्दाश्त नहीं कर रहे हो और आप लड़ने की शक्ति रखते हो अत्याचारों के खिलाफ।
जी। तो हमने जो एक एम्पावरमेंट ऑफ दलित्स पर Haryana सरकार ने कार्य किया है, जो नीति निर्धारण किए हैं, कार्यक्रम किए हैं, उनको एम्पावर्ड करने के लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं, बैकलॉग को क्लियर करना मुख्यमंत्री जी ने जिसकी घोषणा की है, बहुत से कार्य किए हैं। और मैं भी समझती हूँ कि आज अति आवश्यकता है कि हम न केवल दलित वर्ग के लिए बल्कि जो भी गरीब व्यक्ति है, बीपीएल व्यक्ति है, गरीब तबके का व्यक्ति है, हर एक के लिए सरकार की जिम्मेवारी बनती है कि छत्तीस बिरादरी के लिए काम किया।
महिलाओं की स्थिति कैसे देखती हैं? तमाम दुष्कर्म के मामले सामने आते रहते हैं, Haryana में भी बहुत सारे मामले जो नेशनल लेवल पर हाईलाइट हुए हैं। उसके अलावा राहुल गांधी ने अब कहा है कि वो ये देखना चाहते हैं पचास फ़ीसदी मुख्यमंत्री, महिला मुख्यमंत्री, लेकिन लगता है कि ये स्थिति जो राहुल गांधी कह रहे हैं वो वाकई ज़मीनी हकीकत साबित होगी?
देखिए, राहुल गांधी जी हमारी कांग्रेस पार्टी के उपाध्यक्ष हैं। जो मैनिफेस्टो तैयार पार्टी का किया जा रहा है, उन्होंने महिलाओं से स्वयं डायरेक्ट में बातचीत भी की और हम भी उसमें सीधा पहुँचे। उन्होंने एक बात कही कि मैं भारत देश को अगर वो न्यूक्लियरी या दूसरे तरीके से एम्पावर है, मैं उसको एम्पावर नहीं मानता जब तक हमारे देश की महिलाएँ एम्पावर नहीं होंगी, जब तक उनको पावर नहीं दी जाएगी। और आज सभी सरकारें, चाहे वो केंद्र सरकार की बात हो और राज्य सरकार की बात हो, जो महिलाओं के हित में निर्णय आज हमारी सरकार ने लिए हैं और महिलाओं को, उन महिलाओं को सशक्त करने की हमने बात कही है जो विशेष तौर से सशक्त नहीं हैं या ग्रामीण अंचल में रहती हैं, उनके लिए जहां बीपीएस यूनिवर्सिटी जैसी यूनिवर्सिटी निकल कर आई, जो कि एक सिर्फ गुरुकुल थी, जहां पर नर्सरी से लेकर पीएचडी तक की शिक्षा दी जा रही है, लॉ कोर्सेज वहां पर हैं, मैनेजमेंट कोर्सेज हैं, टूरिज्म के हैं।
Siyaasat में भागीदारी के लिए क्या कुछ कदम उठाए जा रहे हैं?
देखिए, Siyaasat में जहाँ तक भागीदारी की बात है, आ, मैं हम लोग तो ऋणी हैं हमारे पूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी जी के, जिन्होंने पंचायती राज और दूसरे इंस्टीट्यूशंस में जो है महिलाओं को रिजर्वेशन देने की पूरी तरह से बात कही। आज उसकी बदौलत ही Siyaasat में अगर आप देखें, चाहे Chandigarh की मेयर की बात हो तो महिला बनती हैं, बॉम्बे की बात हो तो महिला बनती हैं।
महिला सशक्तिकरण का एक उदाहरण आप भी हैं हमारे साथ आज।
जी, तो ये एक महिलाओं के लिए जो कानूनी तौर पर भी जो उनको अधिकार दिया गया, आ, मैं उन महिलाओं से कहना चाहूँगी जो स्वयं चुनकर आती हैं, वो स्वयं अपनी जिम्मेवारियों का निर्वहन करें। हमारी जिम्मेवारी बनती है कि उनको प्रॉपर ट्रेनिंग हम लोग दें और वो स्वयं जब सशक्त चुनकर आई हैं तो सशक्त होकर अपनी जिम्मेवारियों को स्वयं वो देखें। आपने देखा होगा कि महिलाओं के रिजर्वेशन के साथ उसमें अति दलित, आ, उसमें उस उनका भी रिजर्वेशन है। तो आज जो है, चाहे वो पंचायती राज में पंच की बात हो, सरपंच की बात हो, जिला परिषद की बात हो, जिला परिषद चेयरमैन की बात हो, म्यूनसिपल एरियाज़ में मेयर की बात हो, महिलाएं चुनकर आ रही हैं। अब विधानसभा में आप देख लें, महिलाओं की अच्छी स्थिति है। लोकसभा में ये बिल बहुत समय से पेंडिंग है और हमने हमारी अध्यक्षा सोनिया गांधी जी से भी कहा है कि बहुत सारे कंट्रीज़ ऐसे हैं जिसमें कि नॉमिनेटेड, चाहे वो राज्यसभा की बात हो या हमारे जो हाईएस्ट बॉडी है वहाँ पर महिलाओं का पूरा मान सम्मान दिया जाता है। वुमेन कमीशन का अलग से जो गठन हुआ है वुमेंस को सशक्त करने के लिए, आ, उसमें भी है, नेशनल वुमेन कमीशन का गठन है। आ, लेकिन इन कमीशन और कानून के साथ साथ मैं समझती हूँ महिलाओं को स्वयं ये बीड़ा उठाना चाहिए कि वो अपने सशक्तिकरण की आवाज़ को स्वयं उठाएं, वो किसी से कम नहीं है। Haryana की और देश की मजबूत नारी हैं। अगर कोई ऐसी बात आती है, आपने महिलाओं पर अत्याचार की बात जो कही, बहुत गंभीर मुद्दा है। आज आ, हम लोग कदम उठा रहे हैं कन्या भ्रूण हत्या आ, को लेकर Haryana में बहुत कोशिशें की गई हैं, सुधार की गई हैं, बहुत सी योजनाएं, चाहे लाडली योजना है, लाडली सामाजिक सुरक्षा योजना है, बेटियों को मुफ्त में शिक्षा देने की बात है, मुफ्त में बस सर्विस देने की बात है। इनके साथ साथ में हेल्पलाइन नंबर 1091 स्टार्ट किया है। अलग से महिलाओं के लिए भी आ, पुलिस थानों की व्यवस्था की गई है, पुलिस डीएसपीज लगाई गई हैं।
जो महिलाएं हैं उनको अच्छे से भागीदारी देने की सरकार ने कोशिश की है।
लोकसभा चुनाव है, उसके बाद Haryana में विधानसभा चुनाव होने हैं, कितनी तैयारी है कांग्रेस की?
देखिए, कांग्रेस पार्टी की पूरी तरह से तैयारी है। आपने देखा होगा जब लोकसभा के चुनाव हुए दो बार से कांग्रेस पार्टी का विशेष तौर से Haryana में बहुत अच्छे नतीजे रहे हैं। सा, ऑलमोस्ट सारी सीटें हम कह सकते हैं कि हम लोग लोकसभा में जीते हैं।
लेकिन इस बार लग नहीं रहा कि पिछले जो विधानसभा चुनाव हाल ही में हुए हैं, कांग्रेस की हालत बेहद ख़राब दिखी है, बुरी तरह हार हुई है। दिल्ली में कांग्रेस हाशिए पर आ गई, तो लगता नहीं कि अब इस वक्त जो हालत कांग्रेस की चल रही है उसे Haryana में लेकर कोई डर है?
देखिए, बिल्कुल कोई डर नहीं है। जो आज नीतियाँ कार्यक्रम Haryana में माननीय मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व की हमारी जो कांग्रेस पार्टी की सरकार है, चाहे खेल नीति को देख लें, शिक्षा नीति को देख लें, बिजली के संबंध में देख लें, मेडिकल Education को देख लें, रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर को देख लें, रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को देख लें, गरीब से गरीब तबका, चौकीदार, नंबरदार से लेके महिलाएं, आंगनवाड़ी वर्कर्स, हेल्पर्स और इलेक्टेड, नॉन इलेक्टेड सभी के लिए जो हित में बुजुर्गों की पेंशन, विकलांगों की पेंशन, विडो पेंशन, जो सामाजिक सुरक्षा के भी जो बहुत से बिंदु होते हैं उन पर भी सरकार ने बहुत काम किया है। आज और अपोजिशन के पास कोई मुद्दा भी नहीं है। एक तो हम जो हमारे विकास के मुद्दे हैं और उसके साथ साथ जो छत्तीस बिरादरी के लिए आज Haryana विशेष तौर से खेल नीति बनाकर पदक लाओ और पद पाओ की नीति है। Haryana ने देश में अपना जी
विकास के मुद्दे को लेकर आप चुनाव लड़ना चाहते हैं, ये बात सीएम साहब भी कहते हैं, आप भी कह रहे हो, लेकिन विकास को लेकर आप ही के पार्टी के नेता आप ही पर सवाल उठाते हैं।
देखिए, मैं तो कहना चाहूँगी कि विकास जो है सारे Haryana में सब जगह हुआ है। जो नेता ये आवाज़ उठाते हैं उनको आकर खड़े होकर अपने क्षेत्र का विकास करवाना चाहिए।
हम्म, लेकिन जब वो सवाल उठाते हैं तो आप लोग आंकड़े जारी कर देते हैं।
तो देखिए
क्या आंकड़े उन्हें समझ नहीं आते या इन आंकड़ों में तो कोई हेरफेर नहीं है?
देखिए, आंकड़ों में कोई हेरफेर नहीं होता, सरकारी आंकड़े हैं और काम नज़र आता है कि हुआ है कि नहीं हुआ है। आ, चाहे यूनिवर्सिटीज़ की हम बात करें, कॉलेजेस की बात करें, आईटीआईज़ की बात करें, टोटल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, रोड्स, रेलवेज़ या पावर हाउसेज़ की बात करें, आप पूरे Haryana को उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, Haryana केवल दो परसेंट पॉपुलेशन है पूरे कंट्री की, छोटा सा Haryana है। और आज अगर आप रिपोर्ट्स देखें तो Haryana ने बहुत ज़्यादा तरक्की की है, बहुत सारे अवार्ड्स हमें मिल रहे हैं, चाहे वो कृषि के क्षेत्र में है, Education क्षेत्र में है। आज हमारे बच्चे आईएएस टॉपर हो रहे हैं, आईआईटी टॉपर हो रहे हैं। आ, तो मैं कहना चाहूँगी कि विकास करवाने के लिए अगर आप इलेक्टेड हैं, आपने हाथ जोड़कर लोगों से वोट मांगे हैं, आप अपने काम को परस्यू भी करें। और आज ना पैसे की कमी है ना कामों की कमी है, केवल आपको परस्यू करने की ज़रूरत है। और पूरे Haryana में विकास के कार्यों की पूरी तरह से विकास का पहिया जो है बहुत तेज़ी से घूम रहा है।
गुटबाजी है Haryana कांग्रेस में, मानती हैं आप?
देखिए, हमारी जो कांग्रेस पार्टी है बहुत बड़ी, एक बहुत पुरानी पार्टी है, बहुत पुराना इतिहास रहा है। कांग्रेस पार्टी एक समुद्र की तरह है।
और इतना लोकतांत्रिक सिस्टम है हमारे यहाँ की हर एक व्यक्ति को अपनी बात कहने का पूर्णतः अधिकार है, किसी की बात दबाई नहीं जाती, चाहे आप यहाँ कह दें, हाई कमांड में कह दें, अपने सीनियर्स को कह दें, ब्लॉक लेवल पर कहें या जिला लेवल पर करें, हर व्यक्ति की सुनवाई है, हर एक व्यक्ति को अधिकार है और बड़ा डेमोक्रेटिक सेटअप है हमारी पार्टी में।
पर बेहतर नहीं हो कि अगर लोकतांत्रिक व्यवस्था है तो आपसी जब मीटिंग होती है, बैठकें होती है, उस वक्त ये बातें कही जाए बजाय सार्वजनिक मंच के इस्तेमाल पर, क्योंकि जो लोगों में संदेश जाता है वो यही जाता है कि कांग्रेस के नेता तो आपस में ही भिड़ रहे हैं।
जी। जी।
इसका नुकसान लगता नहीं आने वाले चुनाव में आप लोगों को भी पड़ सकता है।
देखिए, कुछ तो कांग्रेस के नेता आपस में बातचीत करते हैं, कुछ मीडिया के बंधु हमारे जो हैं और ज़्यादा, क्योंकि हर एक नेता के पास जाकर उनसे पूछना तो हर व्यक्ति सोचता है कि अपना पक्ष रखा जाए। लोकसभा के चुनाव बहुत नज़दीक हैं और आने वाले समय में Haryana में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। आ, मैं समझती हूँ कि सभी को मजबूती के साथ खड़े होकर छोटे से छोटे कार्यकर्ता को और बड़े से बड़े नेताओं को ये सोचना चाहिए कि चुनाव का समय है। आज हम जब ये बात सोच रहे हैं आ, कि राहुल गांधी जी को हम देश का प्रधानमंत्री जब बनाना चाहते हैं, हमें अपनी जिम्मेवारियों को समझते हुए आज कांग्रेस पार्टी की केंद्र की चाहे नीतियाँ हैं, मनरेगा है, आरटी है, बहुत से काम है, फूड सिक्योरिटी एक्ट हम लोग लेकर आए, बहुत बड़े बड़े हित में फैसले लिए गए हैं, लोग उससे फ़ायदे में लोगों ने लोगों ने मन भी बनाया है। बात केवल है कि लोगों तक पहुंचना, अपनी बात को कहना, लोग आपके साथ ज़रूर लगेंगे और आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी बहुत अच्छे मार्जिन से जीतेगी।
Haryana में बहुत सारे कांग्रेस नेता आप, आपकी पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं। राव इंद्रजीत बीजेपी में शामिल हो चुके हैं और भी तमाम पूर्व मंत्री जो हैं, कोई इनेलो में जा रहा है, कोई भाजपा में जा रहा है। कितना खतरा आप लोग महसूस कर रहे हैं?
देखिए, बहुत सारे नेताओं का कांग्रेस में आना भी जारी है। बहुत से नेता जो हैं कांग्रेस में आ भी रहे हैं, आप ठीक कह रहे हैं, कुछ लोग जा भी रहे हैं, लेकिन उनके पास जो मुद्दे हैं, अगर काम को लेकर उन्होंने कहा तो मैं नहीं समझती कि विकास के नाम पर उन्होंने कहा। और जब आप वहाँ के सांसद हैं या विधायक हैं या एक्स विधायक हैं तो अपनी जिम्मेवारी को समझते हुए काम भी करवाएं और जो काम हुए उनका प्रचार भी करें। हुए हुए कामों को भी अगर आप श्रेय नहीं ले सकते तो लोगों में तो आपकी कैपेबिलिटी को लेकर भी एक क्वेश्चन मार्क लगता है।
इस बार आम आदमी पार्टी भी चुनाव मैदान में है। Haryana में आम आदमी पार्टी का पैठ भी हम देख रहे हैं। Haryana से ही काफ़ी नेता हैं आम आदमी पार्टी में। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की वजह से कांग्रेस हाशिए पर आ गई। Haryana में कितना खतरा मानती हैं आप आम आदमी पार्टी को?
देखिए, मैं तो एक बात कहना चाहती हूँ कि आम आदमी पार्टी जो है दिल्ली में इनकी सरकार बनी क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी इनके खिलाफ कुछ नहीं था, इनका एक भी पंच, सरपंच या पार्षद भी कभी नहीं रहा। सीधे ये लोग मैदान में आए, पार्टी बनाई और संघर्ष किया। कांग्रेस पार्टी ने मुद्दों पर दिल्ली में इनको समर्थन भी दिया है, लेकिन कितना फेल्योर रहे हैं ये लोग, आपने देखा है कि मंत्रियों के किस तरह से बयान आए हैं। उनके मुख्यमंत्री का उन्होंने कहा कि आ, मैं अनार मतलब अनार्की, उन्होंने उसकी बात कही है। मैं एक बात कहना चाहूँगी, Haryana में आम आदमी पार्टी का कुछ भी नहीं है। और आप बात कर रहे हैं नेताओं की, प्राइमरी मेंबरशिप लोग ऑनलाइन ले रहे हैं और इनके ही नेता कुमार विश्वास किसी के लिए भी कह देते हैं कि हमें तो पता नहीं है कि वो हमारे पार्टी के मेंबर हैं। अभी तो वो पूर्णतः नेता बने भी नहीं हैं और अभी से इस तरह की बयानबाजी आने लग गई। दूसरा, उन लोगों को किसी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, उनकी नीयत सही हो सकती है, मुद्दों के साथ लोगों के बीच में जा रहे हैं, लेकिन आज कांग्रेस पार्टी के लिए आम आदमी पार्टी जो है Haryana में आ, कोई मैं इसको ना कोई चैलेंज मानती हूँ, क्योंकि इनके आप देख रहे हैं नेताओं की बात कर रहे हैं, वो आम लोग नहीं है, खास लोग हैं जो चाहे इस्तीफ़ा देकर जा रहे हैं या कहीं ना कहीं से पार्टी को केवल चुनाव लड़ने की हैसियत से जा रहे हैं। वहाँ पे कार्यकर्ता कम और नेता ज़्यादा, जो कि चुनाव लड़ने के जिनके मन में इच्छा है वो लोग ज़्यादा जा रहे हैं।
आपको ये लग रहा है कि Siyaasat में आने का ज़रिया मान रहे हैं लोग आम आदमी पार्टी को, लेकिन योगेंद्र यादव ये कह चुके हैं कि दिल्ली से ज़्यादा Haryana में सौ गुना भ्रष्टाचार ज़्यादा है और सीएलयू की बातें उन्होंने उठाई और इन्हीं मुद्दों पर चुनाव लड़ने की बात कही है।
देखिए, योगेंद्र यादव जी को भी हमने सुना है, वो Haryana से हैं, वो रेवाड़ी से हैं, आ, मुद्दों को लेकर वो लगे हुए हैं। पहले कांग्रेस के साथ भी अच्छा खासा वो रहे हैं, विश्लेषक एक रहे हैं। आ, जो भी पार्टी होती है अपने एजेंडा के साथ आती है और वो भी मुद्दों के साथ Haryana में आए। कांग्रेस भी यही है, आम आदमी पार्टी भी यही है, चुनाव भी नज़दीक आने वाले हैं, देख लेंगे किसमें कितना दम है।
इनेलो की बात करेंगे। इनेलो ने कुछ स्टिंग सीडीज जारी की हैं, सीएलयू के नाम पर रिश्वत मांगने के आरोप लगाए हैं। लगता है कि इनसे छवि खराब हो रही है कांग्रेस की?
देखिए, जो लोग भी राजनीति में आते हैं उनको बहुत साफ सुथरे तरीके से और अच्छे ढंग से राजनीति करनी चाहिए। इनेलो के लोगों ने तो आज सीडी जारी की है और ऐसे ऐसे मामलों में, भ्रष्टाचार के मामलों में स्वयं उनके बड़े से बड़े लोग भी जो है आज जेल में हैं। और बात ये इनेलो पार्टी बीजेपी या कांग्रेस की नहीं है, ईमानदार राजनीति की अति आवश्यकता है और अच्छे ढंग से राजनीति ज़रूर करनी चाहिए। एलिगेशंस लगाना बहुत आसान होता है, लेकिन अपने जीवन में जो लोग एक्टिव पॉलिटिक्स में हैं उनको आम लोगों की जनभावनाओं को समझना चाहिए। जिन वायदों को लेकर वो चुनाव मैदान में जाते हैं, फिर सरकारें बनती हैं, उनको पूरा करना चाहिए। और इनेलो के पास कोई खास ऐसे मुद्दे आज हैं नहीं हैं जिनको लेकर वो चुनावी मैदान में उतरें। और मैं तो यही कहना चाहूँगी, कांग्रेस पार्टी के जो आज कार्य हुए हैं ये उनकी बुखलाहट भी है।
बीजेपी को अब आप Haryana में कहाँ खड़ा पाती हैं? हजका के साथ गठबंधन है और अब जैसे जैसे कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की लहर चल रही है, नरेंद्र मोदी का कितना असर देखती हैं आप Haryana में?
Haryana में हाल ही में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव हुए थे। बीजेपी और हजका का गठबंधन तब भी था और उनका क्या हाल हुआ आपने देखा है। आज बीजेपी के कितने एमएलएज हैं आपको मालूम है, कोई एमपी नहीं है आपको मालूम है। आज हम समझते हैं कांग्रेस पार्टी एक मजबूत पार्टी के रूप में खड़ी है और कांग्रेस ने जो कार्य किए हैं। और दूसरा हमें, मैं, मेरा एक मानना है कि हमें किसी भी पार्टी को, चाहे वो आम आदमी पार्टी है, चाहे लोकदल है, चाहे बीजेपी है, किसी को लाइटली नहीं लेना चाहिए। चुनाव के समय में चुनावी पूरी तैयारी के साथ मैदान में हम लोगों को उतरना चाहिए।
नरेंद्र मोदी को आप लग नहीं रहा कि नरेंद्र मोदी की लहर है Haryana में?
देखिए, जहाँ तक नरेंद्र मोदी जी बीजेपी के जो हैं वो प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट हैं और जिस तरह से वो प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं, वो चीफ मिनिस्टर हैं गुजरात के। गुजरात और Haryana के आंकड़ों को भली भांति माननीय मुख्यमंत्री जी कम से कम 50 से ज़्यादा बिंदुओं में बता चुके हैं कि Haryana कितने मामलों में गुजरात से बहुत ज़्यादा आगे है। और नरेंद्र मोदी जी कभी लोकसभा या राज्यसभा में नहीं गए हैं। नेशनल पर्सपेक्टिव में अगर हम देखें तो राज्य के नेशनल मुद्दों पर उनको आपको पता ही है कि बहुत से लोग उनके बारे में क्या शब्द इस्तेमाल करते हैं। आ, मैं तो केवल एक ही बात कहना चाहूँगी कि सभी पार्टियों को अपनी मार्केटिंग वो कर रहे हैं अच्छे से, आ, लेकिन मुद्दों के साथ राजनीति आज कांग्रेस पार्टी कर रही है।
मुद्दों की बात कर रही हैं मैम आप, आपको लगता है केंद्र में महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी अहम मुद्दा है जिसकी वजह से यूपीए सरकार पर तमाम सवाल उठ रहे हैं। कितना उसका असर आने वाले लोकसभा चुनाव में Haryana पर पड़ सकता है, क्योंकि नौ सीटें अभी आपके पास हैं और सिर्फ एक ही है हजका के पास, लेकिन लगता है कि अब ये समीकरण बदल सकता है।
देखिए, मैं एक बात कहना चाहूँगी, जो केंद्र की राजनीति है वो हमेशा राज्यों पर उसका इम्पैक्ट रहता है। आपने महंगाई की बात कही, मैं महंगाई से पहले जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, मनरेगा है, सौ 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 दिन का रोज़गार हमने सुनिश्चित किया है, फूड सिक्योरिटी कानून लेकर आए, एक रुपया, दो रुपया और तीन रुपये किलो के हिसाब से गरीब लोगों को जो हम अनाज दे रहे हैं। शिक्षा का अधिकार हम लोग लेकर आए, मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा जो हमने की, बच्चों को हम Education दे रहे हैं, गरीब लोगों के लिए स्टाइफंड स्कॉलरशिप हम लोग लेकर आए हैं। आरटीआई एक ऐसा इन्फॉर्मेशन का हमने हथियार लोगों के हाथों में दिया जिससे कि जो भी कार्य हो रहे हैं उसकी आम जनता को जो है जानकारी मिल पाए। केंद्र सरकार की योजनाओं की वजह से, चाहे वो कांग्रेस शासित राज्यों के अलावा भी राज्य है, उन्होंने इसका बहुत ज़्यादा लाभ उठाया और हमारी कांग्रेस शासित सरकारों को उसका लाभ भी स्वयं बहुत मजबूती से उठाना चाहिए, क्योंकि सारा का सारा पैसा जो है ये केंद्र से आता है और केंद्र का पैसा राज्यों में हम लोग जो लगा रहे हैं, तो हमारी आ, कोशिश है कि हम उन स्कीमों का भरपूर प्रचार प्रसार जो है, चाहे वो राजीव गांधी विद्युतीकरण, बहुत सारी योजनाएं हैं।
ये योजनाएं आपको लगता है कि वोटों में तब्दील होंगी?
आ देखिए, वोटों में ज़रूर तब्दील होंगी। हमें घर घर तक और जनमानस विशेष तौर से जो लाभार्थी हैं जिनको इनका लाभ मिला है, हमने उनको बताना है ताकि हम इसको वोटों में भी कन्वर्ट कर पाएँ। और जो भी कार्यक्रम नीतियाँ बीजेपी सरकारें जो हैं, आज भी मौजूदा सरकारें हैं राज्यों में, उनके बारे में भी हमें उन्होंने क्या ऐसे कार्य किए हैं उनको भी हमें एक्सपोज करना चाहिए और राष्ट्रीय स्तर पर मजबूती के साथ खड़े होके हमें जो है आने वाले चुनाव में, क्योंकि 10 सालों से ज़्यादा हम केंद्र में हैं तो कई बार anti incumbency against the government हो जाता है। और
वो यहाँ राज्य में भी दिख रही है कहीं?
देखिए, यहाँ पर विपक्ष नाम की कोई चीज़ नहीं है और विकास के कार्य हुए हैं। बहुत एक फैक्टर बड़ा रहता है कि लंबे समय तक जब सरकार रहती है लोगों की उम्मीदें ज़्यादा बढ़ जाती हैं, और लेकिन आज उम्मीदों पर पूरी तरह से कांग्रेस पार्टी की सरकार, मुख्यमंत्री जी ने हर वर्ग के लिए जो निर्णय लिए हैं, लोग सेटिस्फाइड हैं।
आने वाले चुनाव को लेकर रणनीति क्या रहेगी?
देखिए, आने वाले चुनाव में आज जहां हमारे संगठन को हम लोग मजबूती के साथ ये देखते हैं कि हमारा बूथ लेवल का कार्यकर्ता भी अपने आप को सुरक्षित महसूस करे, कांग्रेस पार्टी की नीतियों का प्रचार प्रसार करे। श्रीमती सोनिया गांधी जी ने जो एक रास्ता दिखाया है उसका प्रचार प्रसार करे। जो हमारा तिरंगा झंडा है उसको मजबूती के साथ हाथ के निशान को लेकर चलेगा तो हाथ से मजबूत कुछ भी नहीं है। आज हम लोग मजबूती के साथ, मुद्दों के साथ जो सरकार ने कार्य किए हैं उनका प्रचार प्रसार हम लोग करें। आज गरीब से गरीब व्यक्ति को इसका और अमीर से अमीर व्यक्ति को इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से Haryana ने विकास और तरक्की में अपना एक नया आयाम स्थापित किया है। इन्हीं मुद्दों को लेकर हम लोग जो है लोगों के बीच में जाएंगे। चुनाव के समय में सब लोग इकट्ठे होकर जो है चुनाव का जब बिगुल अब तो बज चुका है उसमें इकट्ठे उतरेंगे सब लोग।
शुक्रिया इस Day and Night से इस तमाम बात।
राजेंद्र जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि आपके Channel ने मुझे भी अपनी बात कहने के लिए यहाँ पर बुलाया।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।